हेलो फ्रेंड्स, क्या आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं और इस टाइम पर आपको जो है ब्रेस्ट में पेन हो रहा है या फिर ब्रेस्ट में दूध की गांठें बन गई हैं, ब्रेस्ट एकदम टाइट टाइट फील हो रहा है, तो अगर आपके साथ भी प्रॉब्लम है तो आज का वीडियो आपके लिए है। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि इन सब प्रॉब्लम से आप कैसे आराम पा सकते हैं और साथ ही साथ हम बात करेंगे आज LuvLap के two in one warming breast massager के बारे में, जो आपकी इस प्रॉब्लम में आपको काफ़ी आराम दे सकता है। देखिए, आपके ब्रेस्ट में जो पेन या गांठें बनती हैं ना ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पर, उसके लिए आपको कुछ चीज़ें हमेशा ध्यान रखनी चाहिए। नंबर वन कि देखिए, जब बच्चा छोटा होता है, उसका पेट छोटा है, तो बच्चा स्टार्टिंग में दूध कम पीता है, क्योंकि थोड़ा सा दूध पीते ही उसका पेट भर जाता है। तो आपको क्या कोशिश करनी है कि हर दो घंटे में आपको अपने बच्चे को दूध पिलाते रहना है, ताकि आपके ब्रेस्ट में जो दूध है वो इकट्ठा ना हो। अगर वो दूध इकट्ठा हो जाता है फिर उसकी गांठें बन जाती हैं और इससे आपको दर्द होता है। रात के टाइम पर आप बच्चे को चार से पाँच घंटे के लिए सोने दे सकते हैं, पर उसके बाद बच्चे को उठाकर आपको फीड कराना है। जितना ज़्यादा आप फीड कराते हैं तो इससे आपको ब्रेस्ट में पेन और गांठें बनने का चांस जो है वो कम होगा। नंबर टू, आपको ध्यान में रखना है कि बच्चे को आपको दोनों ब्रेस्ट से ही दूध पिलाना है। कुछ लेडीज़ ऐसा करती हैं कि एक ही ब्रेस्ट से जो है बच्चे को दूध पिलाती रहती हैं, तो इससे क्या होता है कि दूसरी ब्रेस्ट में दूध इकट्ठा होता रहता है और फिर उनको काफ़ी पेन होता है और ब्रेस्ट एकदम टाइट हो जाती है, बहुत पेन होता है। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। एक ब्रेस्ट से दस से पंद्रह मिनट तक दूध पिलाइए, फिर आप दूसरी जो ब्रेस्ट है वो चेंज कर दीजिए। पर कभी-कभी ऐसा होता है ना कि बच्चा एक ब्रेस्ट से दूध पीते पीते ही सो जाता है, तो ऐसे केस में आपको याद रखना है कि नेक्स्ट टाइम आप बच्चे को दूसरे ब्रेस्ट से ही दूध पिलाएं। नंबर थ्री, अगर आपको बहुत ज़्यादा दूध बन रहा है और बच्चा दूध इतना ज़्यादा नहीं पी पा रहा है, ओवर सप्लाई हो रही है, तो ऐसे केस में आप क्या कर सकते हैं, पहली चीज़ तो आप बच्चे को फीड कराते रहिए जल्दी जल्दी। दूसरी चीज़ आपको क्या करना है कि आप ना अगर बहुत ज़्यादा दूध बन रहा है तो मिल्क को आप एक्सप्रेस कीजिए। जो ब्रेस्ट पंप आते हैं आजकल, मैनुअल या इलेक्ट्रिक, कोई भी आप ब्रेस्ट पंप लेकर उस दूध को जो है एक्सप्रेस आउट कर दीजिए, ताकि आपके ब्रेस्ट में वो दूध इकट्ठा होकर आपको गांठें या पेन की प्रॉब्लम ना हो। आपको क्या करना है, मान लीजिए कि आपका जो ब्रेस्ट है उसमें दूध इकट्ठा हो गया है, गांठें पड़ गई हैं, तो आप उस टाइम पे जो है गुनगुने पानी से नहा सकते हैं या फिर अपने ब्रेस्ट को आपके क्या करते हैं, सिकाई कर सकते हैं। गर्म पानी के तौलिए को आप निचोड़ कर जो है अपनी ब्रेस्ट पर हल्के हल्के से रखिए और ब्रेस्ट की जो है सिकाई कीजिए। इससे जो गांठें हैं वो ढीली पड़ जाती हैं। गर्म पानी से सिकाई करने के बाद आप उस जगह पर जो है हल्के हल्के हाथ से जो है मसाज कीजिए, तो इससे जो है आपको ब्रेस्ट में पेन भी नहीं होगा और काफ़ी आराम लगेगा। तो जब मैंने बात की कि ब्रेस्ट पर आप मसाज कर सकते हैं, तो या तो आप मैनुअली जो है मसाज कर सकते हैं, गर्म पानी से सिकाई कर सकते हैं, और इसका एक और ऑल्टरनेटिव है जिसके बारे में आपको मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, जो कि है LuvLap का two in one warming lactation massager. तो इस मसाजर में दो चीज़ें आती हैं, एक तो ये Breast Massager आप देख पा रहे हैं, दूसरा इसमें ये यूएसबी केबल आता है जिससे कि आप इसको चार्ज कर सकते हैं। इसको टू इन वन इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें तीन लेवल्स हैं हीट के।
यानी कि आपको गर्म करना है तो आप इसके तीन लेवल कम ज़्यादा और, और ज़्यादा आप इसको कर सकते हैं। और यहाँ पर ये वाइब्रेशन है, ब्रेस्ट पे वाइब्रेशन जब आप करेंगे तो उसको सिक्स लेवल्स तक इसको बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। अब बात करते हैं इसकी शेप की, तो इसका जो अर्गोनॉमिक डिज़ाइन है तो ये जो आपकी ब्रेस्ट है इस पर बहुत ही ईजीली सेट हो जाता है और आपको कंफर्ट देता है। ये Breast Massager बना हुआ है फूड ग्रेड सॉफ्ट सिलिकॉन से, तो इसीलिए आपके स्किन पर यानी कि अपने ब्रेस्ट पर जब मसाज करते हैं तो उसके लिए टोटली सेफ है। ये बीपीए फ्री मटेरियल का बना हुआ है, हंड्रेड परसेंट वाटर प्रूफ है। ये काफ़ी लाइट है वेट में, इसको आप कहीं जाते हैं तो उसको कैरी भी कर सकते हैं इजीली। तो देखिए इसमें जब आपको हीटिंग लेवल सेट करना है तो आपको जो है ये बटन प्रेस करना है, इससे ये जो है ऑन हो गया है। इसमें आप एक बार, दो बार, तीन बार, ऐसे तीन लेवल्स आप सेट कर सकते हैं। ऐसे ही ये जो वाइब्रेशन का मोड है इसके लिए आप उसको लॉन्ग प्रेस करेंगे और ये देखिए ऑन हो गया है। इसमें आप सिक्स लेवल तक वाइब्रेशन कर सकते हैं और आप साथ में भी ये दोनों चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, हीटिंग और वाइब्रेशन। तो मान लीजिए ये आपका ब्रेस्ट है, इस पर आपको मसाज करना है या फिर इसको थोड़ा सा सिकाई देनी है, तो इसके लिए आपको जो मान लीजिए मैं वाइब्रेशन करके दिखाती हूँ, ये मैंने इसको ऑन किया और इस तरीके से आप इसको मसाज कर सकते हैं बहुत ही ईजीली। ये जो Lactation Massager है ये आपके मिल्क फ्लो को इम्प्रूव करता है अच्छे से और जो आपके ब्रेस्ट में दूध की गांठें बन जाती है, क्लॉग डक्ट्स होते हैं, उनको रिलीव करता है। साथ ही साथ आपका ब्रेस्ट मिल्क जो है अच्छे से पास हो पाएगा। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि बच्चे को फीड कराते वक्त अपनी पोजीशन का भी ध्यान रखें। आप बच्चे को दूध पिलाने के लिए या तो फीडिंग पिल्लो आते हैं जिस पर आप बच्चे को ऐसे लिटाकर दूध पिला सकते हैं, नॉर्मल पिल्लो रखकर तभी बच्चे को फीड कराइए, इससे भी आपको ब्रेस्ट में पेन नहीं बनता है। और साथ साथ अपनी पोजीशन का भी ध्यान रखें, आप नॉर्मल किसी चेयर पर बैठ सकते हैं ताकि आप कंफर्टेबली बैठ पाएँ और बच्चे को फीड करा पाएँ। ये सारी चीज़ें टिप्स फॉलो करने से आपको ब्रेस्ट में पेन नहीं होगा, ब्रेस्ट में गांठें नहीं बनेगी और ब्रेस्ट जो है एकदम टाइट भी नहीं होंगे। इसके अलावा अगर आप LuvLap का two in one lactation breast massager खरीदना चाहते हैं तो आप इसको LuvLap या फिर Amazon की साइट पर खरीद सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। अगर आपका अभी भी कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.